Hello everyone, welcome back to your own channel Wealth Saga. 21st of November 2023 Sensex के target 76,130 by the end of 2024। अब दोस्तों ये टारगेट सेंसेक्स के मैं नहीं दे रहा हूँ, these are the target which has been given by HSBC, जो कि बैंकिंग कंपनी तो है ही, साथ में एक रेटिंग एजेंसी भी है। दोस्तों बैंक ने पहले टारगेट्स दे रखे थे ऑलमोस्ट क्लोज टू 79,000 के, जिसको कि रिड्यूस करके भी 76,130 किया गया है। कहने का मतलब यह है कि अगले आने वाले एक साल के अंदर अंदर Sensex will be jumping 20% up in 1 year. आपको क्या लगता है दोस्तों, क्या सेंसेक्स 20% की जंप को दिखाने के लिए तैयार है अगले एक साल में? Of course you can let me know in the comment section. दोस्तों बात करें आज के निफ्टी 50 और बैंक निफ्टी के मूव के बारे में, तो निफ्टी 50 19,800 के लेवल्स के नीचे ही ट्रेड करता रहा, पूरा दिन हो गया, it just could not break 19,800 levels. Similarly Nifty bank के बारे में बात करें, निफ्टी बैंक में एक पॉजिटिव ओपनिंग तो हुई, लेकिन उसके बाद मार्केट ने बिल्कुल रिट्रेसमेंट शो किया और सिर्फ 104 पॉइंट्स की पॉजिटिव क्लोजिंग हुई है। बात करें मार्केट ब्रेथ की, आउट ऑफ 2000 stocks 1100 stocks, 1150 stocks के आसपास stocks एडवांस कर रहे थे, डिक्लाइनिंग stocks वर 950। दोस्तों बात करें हम लोग ग्लोबल मार्केट्स की, तो ग्लोबल मार्केट्स में आपको थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग दिखाई पड़ रही है। This is the exact profit booking, exactly I will not say कि प्रॉफिट बुकिंग, थोड़ी सी वीकनेस दिखाई पड़ रही है। बट अगर आप you know European markets के बारे में बात करें तो यूरोपियन मार्केट्स में मिक्स क्यूज दिखाई पड़ रहे हैं। गिफ्ट निफ्टी हमेशा की तरह सेकेंड ट्रेडिंग सेशन में ज़्यादा मूव करता हुआ दिखाई नहीं पड़ रहा है। बाकी निफ्टी 50 और बैंक निफ्टी को हम लोग डिटेल में भी स्टडी करेंगे, उनके ऑप्शन डेटा को भी स्टडी करेंगे। आज के टॉप गेनर्स के बारे में बात करें, आज के टॉप गेनर्स में दोस्तों लाइफ इंश्योरेंस stocks में सॉलिड तेजी दिखाई पड़ रही थी, फिर चाहे वो एस बी आई लाइफ हो, फिर चाहे वो H D F C life हो, या फिर एक और स्टॉक है दोस्तों जो कि मैं आपको दे रहा हूँ for your study purposes, stock का नाम है स्टार हेल्थ। इसको आप स्टडी करिएगा और फिर मुझे बताइएगा कि आपको क्या लग रहा है, इस स्टॉक में दम है या नहीं है, है ना, just for your study purposes. इसके अलावा Adani enterprises, Hindalco and J S W steel were the other top gainers. Top losers के बारे में बात करें, Coal India was 4% down, O N G C was 3.5% down, B P C L, L T I M, Tech Mahindra जो I T stocks हैं उनमें भी थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग आज के दिन दिखाई पड़ रही थी, लेकिन आज के दिन विप्रो में पॉजिटिविटी थी। क्या रीज़न है उसको हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। जो stocks लास्ट एक हफ्ते में अच्छा आउट परफॉर्म किए हैं उनमें लीड कर रहा है हीरो मोटोकॉर्प, साढ़े छः परसेंट ऊपर है। H D F C life five and half percent के आसपास ऊपर है, S B I life five and half percent, Tech Mahindra, Divi's lab are the other top out performers. Top under performing stocks के बारे में बात करें, Coal India 6% down, Bajaj finance pressure होना लाजमी है, साढ़े पाँच परसेंट के आसपास डाउन। इसके अलावा S B I, Axis bank, O N G C are the other top under performers. दोस्तों लेकिन मार्केट एक्यूमुलेट क्या कर रही है, कौन से वो stocks हैं जो कि एक्यूमुलेट किए जा रहे हैं जिसमें कि पिछले दिन के कंपैरिजन में हायर डिलीवरी परसेंटेज दिखाई पड़ रहा है। लीड कर रहा है बजाज ऑटो, उसके अलावा power grid, Infosys, H U L and Nestle are the other stocks जिसमें कि पिछले दिन के कंपैरिजन में हायर डिलीवरी परसेंटेज दिखाई पड़ रहा है। दोस्तों हम लोग डिटेल में अगर देखिए निफ्टी फिफ्टी के चार्ट को, तो निफ्टी फिफ्टी में जैसा कि हम लोगों ने मॉर्निंग में भी डिस्कस किया था कि 19,800 एक मेजर रेजिस्टेंस की तरह काम कर सकता है और ये चीज़ हम लोगों ने कल शाम को भी डिस्कस करी थी क्योंकि 19,800 के आसपास एक बड़ा कॉल राइटिंग का ओपन इंटरेस्ट क्रिएट हो रखा था। सिंपल चीज़ है, 19,800 के लेवल्स पर एक रेजिस्टेंस होने के कारण वहाँ से रिट्रेसमेंट होना लाजमी है। सो मेरे हिसाब से दोस्तों 19,800 के लेवल्स पे कल के दिन भी आपको नज़र रखनी चाहिए। 1900, 19,800 के लेवल पर क्या ओपन इंटरेस्ट आज के दिन क्रिएट हो रखा है उसको हम लोग सेपरेटली अभी स्टडी करेंगे। निफ्टी फिफ्टी में दोस्तों हम लोग ने यही चीज़ कल के दिन में डिस्कस करी थी कि निफ्टी फिफ्टी में आपको ये जो मूवमेंट है वो डेफिनेटली एक्सपेक्ट करना चाहिए, एटलीस्ट एक्सपेक्ट करना चाहिए, गारंटी तो किसी चीज़ की नहीं है, और उसके बाद ही कोई फ्रेश अपसाइड की एक्सपेक्टेशन आपको रखनी चाहिए। This is what I personally feel, ऐसा मुझे लगता है। लेकिन दोस्तों अगर हम लोग बात करें निफ्टी बैंक की, तो निफ्टी बैंक में आज के दिन पॉजिटिव ओपनिंग हुई थी, इट ओपनड पॉजिटिव, लेकिन अल्टीमेटली क्या हुआ, पूरे के पूरे दिन मार्केट ने पूरा गैप फिल किया, थोड़ा वीक होते रहे। अल्टीमेटली देखा जाए तो कोई ज़्यादा खास मेजर प्राइस एक्शन दिखाई नहीं पड़ा, क्योंकि जो सबसे पहला लेवल है जहां पर रेजिस्टेंस दिखाई पड़ रहा है वो है 44,000 के लेवल्स। और ये दोस्तों एक पुरानी, अगर आप देखें तो ये ट्रेंड लाइन है जिसके रेजिस्टेंस पर ये बैंक निफ्टी काम करता हुआ दिखाई पड़ेगा। तो मेरे हिसाब से दोस्तों निफ्टी फिफ्टी और निफ्टी बैंक में ज़्यादा कोई खास मूवमेंट की एक्सपेक्टेशन तो मैं नहीं लगा रहा हूँ। ऑप्शन डेटा को एक बार देखते हैं क्या दिखाई पड़ रहा है। ऑप्शन डेटा से पहले एक बार क्विकली नजर डालते हैं F I I D I data क्या बोल रहा है। तो एफ I I ने लास्ट ट्रेडिंग सेशन में सेलिंग करी थी 455 करोड़ वर्थ ऑफ स्टॉक्स की और उसके अगेंस्ट बाइंग हुई थी डी I S की तरफ से 722 करोड़ वर्थ ऑफ स्टॉक्स की। तो एफ I S की सेलिंग चालू है, डी I S बीच बीच में छुटपुट बाइंग कर रहे हैं और आज उन्होंने एफ I S की सेलिंग से ज़्यादा बाइंग करी है। तो दोस्तों अगर हम लोग देखें आज के दिन के जो ओपन इंटरेस्ट रेट हो रखा है, ऑप्शन के क्या पोजीशंस हैं, तो पुट कॉल रेशियो अभी भी 0.89 है, मतलब call writing more aggressive, call writing is more aggressive as compare to put writing. जो चीज़ इंटरेस्टिंग है और जो चीज़ इंटरेस्टिंग हमको दिखाई पड़ रही है कि 19800 के लेवल पर आज भी कॉल राइटिंग ज़्यादा अग्रेसिव है, पुट राइटिंग ज़्यादा अग्रेसिव वैसे है ही नहीं, लेकिन जो भी थोड़ी मोड़ी है वो एट द मनी के आसपास ही है, मतलब 19600, 19700, आ, ये जो जोन है यहीं पर ही पुट राइटिंग है, अदरवाइज ज़्यादा पुट राइटिंग है ही नहीं। कॉल राइटिंग 19800 पे ज़्यादा है, मतलब 19800 टूटा तो ऊपर के अपसाइड शॉर्ट कवरिंग के चलते अपसाइड की पॉसिबिलिटी आपको एक्सपेक्ट करनी चाहिए। सिमिलरली निफ्टी बैंक के बारे में बात करें, मतलब बैंक निफ्टी के बारे में बात करें, पुट कॉल रेशियो 0.62 है, जो कि बताता है कि कॉल राइटिंग मतलब सेलर्स की पोजीशन, बियर्स की पोजीशन ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। सबसे ज़्यादा कॉल राइटिंग हो रखी है 43,800 के आसपास, ओवर here 43,700, 800 आप देखें तो यहाँ पर अच्छी खासी कॉल राइटिंग हो रखी है।
बट अदरवाइज़ अगर आप देखें तो uh, बाकी पुट राइटिंग ज़्यादा कोई खास है नहीं। बट अगर आप मुझसे पूछें क्या हो रहा है ये, तो दोस्तों मेरे हिसाब से ये एट द मनी पर पोजीशन क्रिएट करने का मतलब एक ही होता है कि मार्केट को बिल्कुल रेंज में रखो। The aim is to keep the market in range, ताकि जो भी ये प्रीमियम पड़ा हुआ है ये पूरा का पूरा प्रीमियम डीके किया जा सके। तो जब भी एट द मनी के आसपास आपको कॉल राइटिंग या पुट राइटिंग की पोजीशंस बनती हुई दिखाई पड़े तो दोस्तों ये आपको समझ लेना है कि मार्केट यहाँ पर एक रेंज बाउंड मूवमेंट, मतलब रेंज बाउंड रहेगा और ये पूरे के पूरे प्रीमियम को डीके करने का प्लान बनाया जा रहा है। फिलहाल दोस्तों आजकल मार्केट में एक्शन तो मिड कैप और स्मॉल कैप स्टॉक्स में ही दिखाई पड़ रहा है, तो वो हम डिस्कस भी करते रहते हैं आपके साथ। कुछ स्टॉक्स हैं जो कि हम आपके साथ शेयर भी करते रहते हैं। दोस्तों कुछ स्टॉक्स के बारे में बातचीत करें तो पहला जिसमें कि आज बड़ी न्यूज़ है वो है रिलायंस, जिसमें कि रिलायंस ने बोला है कि वो बीस हज़ार करोड़ रुपए, ट्वेंटी थाउजेंड करोड़ रुपए का फ्रेश इन्वेस्टमेंट करेंगे, जो कि उनके फेवरेट सेक्टर्स हैं डिजिटल सेक्टर में, रिटेल सेक्टर में, बायो एनर्जी में अगले तीन सालों के अंदर तक। तो बीस हज़ार करोड़ का एक बड़ा इन्वेस्टमेंट इन तीन सेक्टर्स में किया जा सकता है। अगर रिलायंस को दोस्तों देखें, टेक्निकली देखें, सो रिलायंस को दोस्तों हम लोग बहुत अच्छे से जानते हैं कि ये स्टॉक बाईस सौ से लेकर के सत्ताईस सौ के जोन में अभी से नहीं पिछले तकरीबन दो ढाई सालों से ट्रेड कर रहा है। Can you see it here? यहाँ पर आता है ग्रेट बाइंग अपॉर्चुनिटी, ऊपर जाएगा सत्ताईस सौ के आसपास, फिर से नीचे गिरेगा बाईस सौ के आसपास उठा लो, सत्ताईस हो जाएगा। अभी ये स्टॉक बाईस सौ से निकलना शुरू ही किया है, प्रेजेंटली ट्रेड कर रहा है ट्वेंटी थ्री सेवेंटी सेवन के आसपास। जहाँ तक मेरा एक्सपेक्टेशन है दोस्तों ये स्टॉक ट्वेंटी सेवन हंड्रेड के लेवल्स तक जाएगा। मतलब यहाँ से, यहाँ से अगर आप देखें तो पंद्रह बीस परसेंट की अपसाइड आपको एक्सपेक्ट करनी चाहिए, ऐसा मेरा मानना है। मैं गलत भी हो सकता हूँ, अपनी ड्यू रिसर्च करें, फाइनेंशियल एडवाइजर से पूछें और इन्वेस्ट करें। Otherwise a great stock to hold for long term. वैसे ही एक पॉजिटिव न्यूज़ आ रही है विप्रो में, जिसमें कि विप्रो ने एनवीडिया, दोस्तों आपको मालूम नहीं है एनवीडिया क्या है, तो एनवीडिया आपने देखा होगा लैपटॉप जब आप खरीदते हैं तो उसमें ग्राफिक्स कार्ड एनवीडिया का लगा होता है। तो सेमीकंडक्टर के बिजनेस में ये कंपनी काफ़ी आ गया, सेमीकंडक्टर्स, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। दोस्तों विप्रो ने एनवीडिया के साथ पैक्ट किया है कि वो हेल्थ केयर इंश्योरेंस कंपनीज को अडॉप्ट, मतलब को जनरेटिव एआई अडॉप्ट करने में मदद करेंगे। बेसिकली एनवीडिया के, के साथ साथ वो कोलैबोरेट करके अपना आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में अपनी एक्सपर्टीज़ को बढ़ाना चाह रहे हैं, एक स्ट्रॉन्ग, एक स्ट्रॉन्ग प्रेजेंस शो करना चाह रहे हैं। दोस्तों ये पहली न्यूज़ नहीं है, इससे पहले भी विप्रो में इस प्रकार की न्यूज़ आ चुकी है और उसके चलते stock almost four, four, four forty के आसपास तक भी गया था। प्रेजेंटली स्टॉक देखें दोस्तों तो ये स्टॉक सेवन हंड्रेड के प्राइस से गिर गिर के पहुंच गया है फोर हंड्रेड के प्राइस में। A great stock to hold for long term.
लेकिन इससे कोई भी ये उम्मीद लगाना कि अगले छः महीने में ऊपर चला जाएगा, no, I don't think so. So अगर आप इस स्टॉक में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो आपका होराइजन लॉन्ग टर्म होना चाहिए। Long term is actual long term. मैंने इसे एक्चुअल लॉन्ग टर्म मतलब आपका horizon should be somewhere close to three years plus, तो ही IT sector के स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट करें। नेक्स्ट स्टॉक दोस्तों जिसमें कि uh, अच्छा इसमें इस समय एक दो और आईपीओ चल रहे हैं। पहला तो एक आईपीओ चल रहा है I R E D A, IREDA. So दोस्तों आईरेडा में you know subscription आज पहला दिन था, बड़ा ही बम्पर सब्सक्रिप्शन हुआ है। टोटल सब्सक्रिप्शन आज के दिन हुआ है 1.76 टाइम्स और जो रिटेल इन्वेस्टर हैं 1.8 टाइम्स सब्सक्राइब किया उन्होंने। जो क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर्स हैं 1.34 टाइम्स सब्सक्राइब किया है। नॉन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स ने 2.2 टाइम्स सब्सक्राइब किया है। ओवरऑल बहुत ही ज़बरदस्त बम्पर सब्सक्रिप्शन चल रहा है। सो, uh, मेरे हिसाब से दोस्तों जो लोग पावर uh, और uh, इंडिया के पावर हंग्री कंट्री पे बेट करना चाहते हैं, I R I R E D A is a great stock. अच्छा, इसके अलावा दोस्तों आज इंपॉर्टेंट न्यूज़ है पैसा लो डिजिटल में। दोस्तों इस स्टॉक को हम लोग पहले भी कई बार ट्रेड कर चुके हैं और निफ्टी वीकली व्यू में भी कई बार हम लोगों ने स्टॉक को डिस्कस किया है। आज कंपनी के प्रमोटर्स ने 1.8 लाख शेयर्स बाय किए हैं ओपन मार्केट में। अब पैसा लो डिजिटल को अगर आप देखें तो प्रेजेंटली स्टॉक ट्रेड कर रहा है 83 के आसपास, और अगर आप स्टॉक के you know levels को देखें तो ये स्टॉक इस फॉलिंग ट्रेंड लाइन के रेजिस्टेंस पर ट्रेड कर रहा है। और इंटरेस्टिंगली दोस्तों आज के दिन स्टॉक ने इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक ब्रीच करने की कोशिश करी है। Can you see this here? तो अगर आप देखें तो स्टॉक एक फ्लैग पैटर्न बना करके ब्रेकआउट दिखाने की कोशिश कर रहा है। एक स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट होता हुआ दिखाई पड़ रहा है। नेक्स्ट जो रेजिस्टेंस है वो है क्लोज टू 95, तो इस स्टॉक को स्टडी कर सकते हैं। प्रेजेंटली स्टॉक ट्रेड कर रहा है 83 के आसपास। जो नेक्स्ट लेवल दिखाई पड़ रहा है वो है 95, which is almost close to 20%, no almost almost not exactly 20 but करीब करीब 15% के आसपास की अपसाइड तो दिखाई रहा है। सो स्टॉक को आप स्टडी कर सकते हैं, क्योंकि प्रमोटर जब किसी स्टॉक में बाय करते हैं मतलब वो कॉन्फिडेंट है उस कंपनी के फ्यूचर की ग्रोथ को लेकर के। सिमिलरली पॉजिटिव न्यूज़ आ रही है for auto stocks, auto ancillary stocks जो कि यूरोपियन सेल्स पे you know काम करते हैं, जिसमें कि लीड करता है टाटा मोटर्स, जो कि यूरोप की अगर सेल्स इंप्रूव होती हैं तो टाटा मोटर्स मेजर बेनिफिशियरी होता है। इसके अलावा मदरसन सुमी, मदरसन वायरिंग, ये सारे के सारे वो स्टॉक्स हैं जो कि यूरोप की सेल्स की परफॉर्मेंस अगर बढ़ती है तो इन स्टॉक्स में भी आपको पॉजिटिविटी दिखाई पड़ती है। सो ऑटो एंसिलरीज में दोस्तों जो मैं जो अच्छे स्टॉक्स थे वो मैंने आपको बता दिया। एक और भी स्टॉक हैं जैसे कि मिंडा कॉर्प, मिंडा इंडस्ट्री, इन पे नज़र रख सकते हैं। यूरोप की कार की सेल्स आप जो डेटा आया है पिछले महीने के कंपैरिजन में 14% जंप किए हैं, जो कि मेरे हिसाब से एक साइजेबल जंप है। टाटा मोटर्स दोस्तों पिछले तकरीबन छः महीने से बिल्कुल कंसोलिडेट किया जा रहा है, बिल्कुल भी मूवमेंट नहीं हो रहा है। बट अगर आप मुझसे पूछें क्या स्टॉक को बाय कर सकते हैं, अगर आपका व्यू लॉन्ग टर्म का तीन साल होल्ड करना चाहते हैं, होल्ड कर सकते हैं, तो ये स्टॉक एक हज़ार के ऊपर जाएगा। लेकिन अगर आप तीन साल तक होल्ड नहीं कर सकते हैं, सोच रहे हैं कि बस मेरे को अभी फटे और मेरे को मिल जाए रिटर्न, तो फिर मेरे हिसाब से this is not a great stock. ऐसा नहीं दोस्तों कि आ, मुझे तुरंत रिटर्न मिल जाए तो ऐसे स्टॉक होते नहीं, ऐसे स्टॉक होते हैं हम लोग डेली बाय करते हैं ऑलमोस्ट, और छुटपुट हमको रिटर्न्स भी मिल जाते हैं जो हमारे मेंबर्स हैं, they know it very well. लेकिन उनमें आप फिर इन्वेस्टमेंट नहीं करते हैं, उनमें आप टाइम से प्रॉफिट को बुक करके निकलते हैं। जो इन्वेस्टमेंट है वो इन्वेस्टमेंट है, जो ट्रेडिंग है वो ट्रेडिंग है। दोस्तों एक स्टॉक के बारे में काफ़ी सारे क्वेश्चंस आ रहे थे, इनफैक्ट काफ़ी सारे क्वेश्चंस ये भी आ रहे थे कि टाटा टेक्नोलॉजीज़ के आईपीओ के बारे में वीडियो बनाएं। तो दोस्तों आ, मुझे आ, लगता है कि आईपीओ के बारे में वीडियो बनाने का ज़्यादा कोई खास मतलब है नहीं, क्योंकि मुझे मैं अपने जो क्विक इनपुट्स हैं वो आपको Evening Wrap में ही दे देता हूँ। तो टाटा टेक्नोलॉजी का जो आईपीओ है वो काफ़ी शानदार है और आ, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है इस आईपीओ की वैल्यूएशन। इस समय जब टाटा टेक्नोलॉजीज़ जो कि इसी इसी धंधे में काम करता है और इसका जो प्राइस टू अर्निंग रेशियो है टाटा टेक्नोलॉजीज़ का, टाटा टेक्नोलॉजी से पहले हम लोग बाकी इसके कॉम्पिटिटर जो बिजनेस कर रहे हैं उनका प्राइस टू अर्निंग रेशियो देख लें तो एल एन टी टेक्नोलॉजी का जो प्राइस टू अर्निंग रेशियो है वो है 36.1 टाइम्स, ठीक है। के पी आई टी टेक्नोलॉजी जो कि आज के दिन गिरा था उसका 67 times you know price to earning ratio है। टाटा एलेक्सी का जो प्राइस टू अर्निंग रेशियो है वो है 63 टाइम्स। और आपको जानकर के हैरानी होगी ये टाटा इन्वेस्टमेंट का जो प्राइस टू अर्निंग रेशियो है वो मात्र 29 टाइम्स है। मतलब समझ लीजिए कि कितना सस्ता वैल्यूएशन पे ये आईपीओ आ रहा है। और ट्वेंटी टू नवंबर से ट्वेंटी फोर नवंबर मतलब कल की डेट से टाटा टेक्नोलॉजी का आईपीओ आएगा। आईपीओ का साइज़ भी अच्छा खासा है, two three zero four two crores, और उसके हिसाब से कंपनी बीस हज़ार करोड़ के आसपास की कंपनी होगी। मेरे हिसाब से एक great great IPO to bet. और you know जो प्राइस बैंड है वो भी 475 टू 500 का प्राइस बैंड है। मेरे हिसाब से hundred percent people, hundred percent people should apply into this IPO. A great IPO, a great you know opportunity to invest in Tata group. बहुत सालों के बाद एक आईपीओ आ रहा है टाटा का। और दोस्तों कई सारे लोग ये भी पूछ रहे थे कि टाटा इन्वेस्टमेंट का स्टॉक क्यों भाग रहा है। दोस्तों सिंपल चीज़ है, टाटा इन्वेस्टमेंट टाटा ग्रुप की एक होल्डिंग कंपनी है और टाटा ग्रुप की होल्डिंग कंपनी होने के नाते इनके पास बहुत बड़ा स्टेक you know Tata बहुत बड़ा स्टेक टाटा टेक्नोलॉजीज़ में भी है। सिंपल चीज़ है दोस्तों, जो ग्रे मार्केट प्रीमियम इस समय चल रहा है टाटा टाटा टेक्नोलॉजीज़ में, सो ग्रे मार्केट प्रीमियम 353 के आसपास चल रहा है। तो मतलब समझ लीजिए कि ये स्टॉक जो कि 475 से 500 के प्राइस बैंड का होगा, लिस्ट होगा, उसमें आप 353 का प्रीमियम मान करके चलिए। सो दोस्तों ये आज की डेट पे I am sure जिस प्रकार से सब्सक्रिप्शन होगा, जिस प्रकार से डिमांड बढ़ेगी, तो ये ऊपर नीचे भी हो सकता है, लेकिन ओवरऑल अगर आप मुझसे पूछें बहुत ही बम्पर आईपीओ है। बाकी हम आपको अपडेटेड रखेंगे, वील कीप यू अपडेटेड. और चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। And if you want to join us absolutely free of cost, link description में है, make use of that. Thank you so very much, bye bye.